Hello everyone, welcome to back my channel. और आज हम लोग पढ़ने वाले हैं जो कि बहुत ही मोस्ट वीवीआई सवाल है और बहुत ही इजी एक तरीके से हम लोग यहाँ पे समझने की कोशिश करेंगे। तो आज का हमारा जो सवाल है वो है वार्षिक परीक्षा में सफल होने पर अपने मित्रों को एक बधाई पत्र लिखिए। मतलब दोस्तों आप क्या कर रहे हैं ना, मतलब आप वार्षिक परीक्षा में फर्स्ट ले आए और भगवान है ना, भगवान का आशीर्वाद है और हमारी भी दुआ है, हमारा भी आशीर्वाद है कि भैया आप ना फर्स्ट डिवीजन से पास होंगे, ठीक है। जितने भी हमारे व्यूअर्स हैं, जितने भी हमारे इस सदस्य हैं इस चैनल के, हम सभी को मतलब आशीर्वाद देते हैं और अपने तरफ से हम भगवान से दुआ भी मांगते हैं कि हमारे जितने बच्चे मन ला के पढ़ रहे हैं उन बच्चों को कम से कम फर्स्ट डिवीज़न से तो कम नहीं आना चाहिए और नहीं आएगा भी, ऐसा उम्मीद है, ऐसा माना जाता है और ऐसा मेरा कॉन्फिडेंस है और ऐसा मेरा विश्वास है और आप लोग फर्स्ट से तो कम नहीं लाएंगे, मेरा पूरा उम्मीद है। अब बात करते हैं कि वार्षिक परीक्षा में सफल होने पर अपने मित्रों को एक बधाई पत्र लिखिए, ठीक है। तो अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तब आप क्या कर सकते हैं, आप हमारे चैनल को क्या कर सकते हैं, अधिक से अधिक सब शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए और लाइक कीजिए और कमेंट कीजिए, ठीक है। इस प्रकार से हमारे चैनल को सपोर्ट कर सकते हैं। अब चलते हैं आंसर की ओर, कैसे हमको याद करना है, कैसे याद हो जाएगा। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर लिखना है, चूँकि परीक्षा में सफल हुए हैं तो अपने मित्र को बधाई ना दे रहे हैं, हाँ, तो यहाँ पर आप लिखिएगा प्रिय, है ना, या जो भी प्रिय आपका जो दोस्त का नाम होगा प्रिय, ये ऊपर में एड्रेस लिखिएगा, यहाँ पर जो देना एड्रेस दे दीजिए अपना, ठीक है। जैसे राजकीय उच्चतर मध्य माध्यमिक विद्यालय, यहाँ पे अपना विद्यालय का नाम दे दीजिएगा, विद्यालय का नाम। उसके बाद यहाँ लिखिएगा प्रिय, जो भी आपके दोस्त का नाम होगा रोहन मोहन सोहन करके आप लिख दीजिएगा, क्योंकि उसको आपको बधाई दे रहे हैं। और इसके बाद लिखिएगा नमस्ते। उसके बाद यहाँ से शुरू करना है, कहता आज ही तुम्हारा पत्र प्राप्त हुआ या मिला, आज तुम्हारा पत्र मुझे मिला, पत्र पढ़कर मुझे काफ़ी खुशी मिली। ये भी लिख सकते हैं अपने भाषा में। अगर ये टफ लग रहा है तो आप इसके जगह लिख सकते हैं कि पत्र पढ़कर मुझे काफ़ी खुशी मिली, है ना, मैं बहुत खुश हुआ, पत्र पढ़कर मैं खुश हुआ कि तुम जो है सो वार्षिक परीक्षा में अच्छे मार्क्स से, अच्छे अंकों के साथ प्रथम श्रेणी से उत्तीर्ण हुए हो, मतलब पास हुए हो, सफल हुए हो, ठीक है। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, लिखना है कि मेरे प्रिय दोस्त, मेरे प्रिय दोस्त नमस्ते, है ना, आज ही तुम्हारा पत्र मिला और पत्र, है ना, आज ही तुम्हारा पत्र प्राप्त हुआ या मिला, मुझे यह जानकर बहुत खुशी हुई, यह पढ़कर काफ़ी खुशी हुई कि तुम वार्षिक परीक्षा में अच्छे मार्क्स के साथ प्रथम श्रेणी से उत्तीर्ण हुए हो, मतलब फर्स्ट डिवीजन से पास हुए हो, ये बहुत ही खुशी की बात है।
उसके बाद कहता है मित्र यह मैं अच्छी तरह से जानता हूँ कि तुम बहुत ही परिश्रमी हो, अर्थात मेहनती हो और कार्य कुशल हो। अगर कार्य कुशल नहीं भी लिखना तो कोई दिक्कत नहीं, इसको काट दीजिए, ऐसे लिखिए मैं अच्छी तरह से जानता हूँ कि तुम बहुत ही परिश्रमी हो या मेहनती हो। कहता यह तुम्हारे परिश्रम का क्या है, तुम्हारे परिश्रम का यह परिणाम है। अगर आप ये नहीं देना चाहते तो क्रॉस कर दीजिए, अपने भाषा में ऐसे लिखिए जो याद हो जाए, ये ऐसे लिखिए यह तुम्हारे परिश्रम का परिणाम है, रिजल्ट है, चूंकि तुमने बहुत मेहनत किया है। यह सफलता ना केवल तुम्हारे लिए है बल्कि तुम्हारे विद्यालय के लिए है, तुम्हारे परिवार के लिए है और हमारे लिए भी है। गौरव की बात है, गर्व की बात है कि तुम कि इसके तुम सच्चे अधिकारी हो और ईश्वर से यही प्रार्थना है हमारी कि इस प्रकार आगे इस पर इसी प्रकार से तुम सदैव प्रथम स्थान प्राप्त करो। तो यहाँ पर आपको इसी प्रकार यहाँ पे छोड़ दीजिए, इसको काट दीजिए और डायरेक्ट यहाँ लिखिए इसी प्रकार सदैव प्रथम स्थान प्राप्त करो। इसी प्रकार तुम सदैव, इसी प्रकार तुम सदैव प्रथम स्थान प्राप्त करते रहो या करो, ऐसे करके दे दीजिए, खत्म हो गया। अब आप क्या कीजिए, यहाँ पर जो देना है अपने माता पिता को मेरा प्रणाम कह देना, कहना तुम्हारा विनय शेखर, जो भी लिखना अपना नाम लिख दीजिएगा, ठीक है। तो इस प्रकार से आपको समझ समझ के क्या करना है, समझना है। जैसे कि क्या करना है भैया, स्कूल का नाम लिख लिए, अपने दोस्त का नाम लिख दिए, नमस्ते हाय हेलो कर दिए। उसके बाद क्या करना है, उसको बताना है कि तुम्हारा पत्र मिल गया और इस पत्र को पढ़कर मुझे काफ़ी खुशी हुई कि यार तुम जो है ना वो वार्षिक परीक्षा में अच्छे मार्क्स से पास हुए, वो भी प्रथम श्रेणी से सफल हुए, पास हुए हो, है ना। और मैं यह अच्छी तरह से जानता हूँ कि तुम बहुत मेहनती हो, है ना, और यह मेहनती का ही परिणाम मिला है, रिजल्ट मिला है। और यह सफलता ना केवल तुम्हारे लिए है बल्कि तुम्हारे विद्यालय के लिए है, तुम्हारे परिजन के लिए है, तुम्हारे परिवार के लिए है, एक ही बात हो गया, और हमारे लिए भी गर्व की बात है। तो इसी प्रकार से हमारी ईश्वर से यही प्रार्थना है, यही दुआ है कि तुम, कि तुम इसी प्रकार से सदैव प्रथम स्थान लाता रहो या प्राप्त करते रहो। मेरे अपने माता पिता को प्रणाम कहना तुम्हारा अभिनय अभिनय शेखर, ठीक है। I hope आपको यह वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया होगा तो प्लीज़ लाइक करें, कमेंट करें और शेयर जरूर करें। अपने दोस्तों को इतना शेयर करो, इतना शेयर करो, जितने भी आपके दोस्त रिश्तेदार जो भी हैं जो Class 10 में पढ़ रहे हैं उसे शेयर कीजिए और उसे भी पढ़ने का मौका दीजिए।